नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विनय और स्वागत करता हूं आपका वीडियो नंबर सिक्स में। दोस्तों इस वीडियो में अपन TCP/IP stack के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। जो हमारा अगला टॉपिक था ये कुछ यही था, TCP/IP stack। पिछले वीडियो में हमने HTTP, HTTPS वगैरह के बारे में डिस्कशन कर लिया। तो इस वीडियो में अपन TCP/IP stack जानते हैं। मेरे हिसाब से कभी आपने पढ़ा होगा ओएसआई मॉडल, अगर आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से हैं तो वहाँ पे ओएसआई मॉडल वगैरह पढ़ाया जाता है, जहाँ पे सात लेयर्स होती हैं। अब वो आउटडेटेड हो चुका है, अब यूज़ किया जाता है TCP/IP stack। तो इसीलिए अपन TCP/IP stack के ऊपर डिस्कशन करेंगे। नन और दी अदर लेस, ये सेम ही चीज़ है, ठीक है। जो ओएसआई मॉडल था अपना, उसी की लेयर्स को कंबाइन करके ये चार लेयर वाला एक सस्ता सा एक अच्छा आर्किटेक्चर बनाया गया है। तो मैं आपको बड़े ही आसान तरीके से इसको बता देता हूं कि आपको हमेशा ये कैसे याद रहे। तो देखो TCP/IP stack में चार लेयर्स होती है, वहां सात लेयर होती थी। तो आप इसको ऐसा याद रखना, ठीक है। कोई भी डेटा जो है, अच्छा ये TCP/IP stack होता क्या है? TCP/IP stack मतलब जब भी कोई दो डिवाइस इंटरनेट पे एक दूसरे से कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो कुछ सेट ऑफ रूल्स को फॉलो करते हैं, कुछ आर्किटेक्चर को फॉलो करते हैं। उन सेट ऑफ रूल्स, उन सेट ऑफ प्रोटोकॉल्स को ही बोला जाता है TCP/IP stack, और उसी आर्किटेक्चर के बेसिस पे डेटा का फ्लो होता है, ठीक है। तो TCP/IP मतलब, टीसीपी मतलब ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल। इसका एक आर्किटेक्चर बना दिया गया जिसको बोल रहे हैं TCP/IP stack। अब कैसे काम होता है मैं आपको बताता हूं। ये मेरा डेटा है लेट से। तो सबसे पहले application layer में डेटा जनरेट होता है। तो application layer का काम क्या है, डेटा को जनरेट करेगा। कैसे डेटा को जनरेट करेगा ये, तो बड़ा सिंपल सी बात है। जैसे अपन वेब रिक्वेस्ट वगैरह भेजते हैं, मैंने आपको पिछले वीडियो में सिखाया, तो वेब रिक्वेस्ट जाता है तो वेब रिक्वेस्ट से डेटा जनरेट होता है। तो वो डेटा जनरेट जो है वो application layer में ही होता है। अब यहाँ पे अलग-अलग प्रोटोकॉल्स पढ़ते हैं लोग, एचटीटीपी हो गया, एसएमटीपी हो गया, बहुत सारे प्रोटोकॉल होते हैं, ठीक है। तो डेटा यहाँ पे बेसिकली जनरेट होता है। डेटा जनरेट होने के बाद पहुंचता है ट्रांसपोर्ट लेयर में। ट्रांसपोर्ट लेयर में क्या होता है, एक टीसीपी नाम का प्रोटोकॉल होता है या फिर एक यूडीपी नाम का प्रोटोकॉल होता है। ये बेसिकली क्या करता है, डेटा में, डेटा को, ये जो डेटा अपने पास आ रहा है इसको सेगमेंट्स में तोड़ देता है, सेगमेंटेशन किया जाता है, सेगमेंट्स में तोड़ देता है और उसमें पोर्ट्स का इंफॉर्मेशन लगा दिया जाता है कि आपको इस वाले पोर्ट से बात करनी है, ठीक है। अब अपने पास बहुत सारे पोर्ट होते हैं, एक टीएलएस का पोर्ट होता है जो ज्यादा सिक्योर होता है, एक बिना, बिना टीएलएस वाला पोर्ट होता है, एक लोकल होस्ट का पोर्ट होता है, बहुत सारे पोर्ट होते हैं। तो डेटा को सेगमेंट्स में तोड़ के उनमें पोर्ट का इंफॉर्मेशन बता दिया जाता है कि आपको इस वाले पोर्ट को फॉलो करके डेटा को ट्रांसमिट करना है आगे। तो ये काम हुआ। उसके बाद फिर डेटा आता है अपने पास internet layer में, जहां पे ये जो सेगमेंट्स है इसको एक साथ ऐसे इनकैप्सुलेट किया जाता है और एक पैकेट बनाया जाता है। इस तरीके से अलग-अलग पैकेट भेजे जाते हैं। तो पैकेट्स में बेसिकली ऐसे इनकैप्सुलेशन होते हैं सेगमेंट्स का, और साथ में उसके साथ जोड़ दिया जाता है आईपी एड्रेस, क्योंकि अपन अभी डेटा रिसीवर के भेज रहे हैं तो आईपी एड्रेस अपन डाल देंगे रिसीव रिसीवर का, जो कि आगे चल के इसी आईपी एड्रेस को हिट करना है। अब network interface layer basically combination है डेटा लिंक लेयर जो पहले हुआ करता था प्लस फिजिकल लेयर का। तो यहाँ पे बेसिकली होता क्या है, ये जो डेटा अपने पास आ रहा है, डेटा ना बोल के अब उसको पैकेट बोलेंगे, उस पैकेट्स को बिट्स में तोड़ा जाता है। इस तरीके से बिट बाय बिट अपन यहाँ पे पैकेट्स को रीड करते हैं, इसमें चेक करते हैं कि कोई एरर वगैरह तो नहीं है, एरर का डिटेक्शन किया जाता है। आ, वैसे ट्रांसपोर्ट लेयर वगैरह में भी एरर की चेकिंग करते हैं, लेकिन वो एरर की चेकिंग अलग है, यहाँ पे एरर का डिटेक्शन जो है वो बहुत ही अलग है, ये बिट लेवल पे होता है, ठीक है, कि डेटा जो आ रहा है बिल्कुल करेक्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बिट बाय बिट डेटा को तोड़ा जाता है और उसके बाद फिर डेटा को फ्रेम्स में तोड़ दिया जाता है, और फ्रेम्स में डेटा जो बिट बाय बिट डेटा होता है उसको फ्रेम्स बना के आगे भेजा जाता है, जिसको फिजिकल लेयर लेता है और उन फ्रेम्स को जो कि बिट बाय बिट में है इसको ट्रांसमिट करता है किसी फिजिकल मीडियम के थ्रू, जैसे केबल हो गया, वायर हो गया, वाईफाई का आ, कोई भी राउटर हो गया, या फिर आप फाइबर ऑप्टिक केबल ले लो, तो वो फिजिकल लेयर का काम है। तो कुछ यही फ्लो रहता है, डेटा जनरेट हुआ, टीसीपी टीसीपी यूडीपी हेडर उसमें लगा, सेगमेंटेशन हुआ, पोर्ट का इंफॉर्मेशन मिला, उसके बाद फिर पैकेट्स में डेटा कन्वर्ट हुआ, पैकेट कुछ नहीं इनकैप्सुलेटेड फॉर्म है सेगमेंट्स का, और उसके बाद फिर उसमें आईपी का इंफॉर्मेशन डाल दिया गया, उसके बाद फिर डेटा बिट बाय बिट में टूटा, फ्रेम्स में कन्वर्ट हुआ, और उसके बाद फिजिकल मीडियम से ट्रेवल कर गया दूसरे वाले मीडियम में। तो यही ओवरऑल इनका काम है और इस तरीके से डेटा फ्लो होता है। अगर मैं रिवर्स बात करूं, रिसीवर से सेंडर, ये अभी जो मैं बात किया ये सेंडर से रिसीवर था, ये सेंडर से रिसीवर के थ्रू इस तरीके से जा रहा था, नहीं तो जो प्रोसेस है उल्टा रिसीवर से सेंडर अगर आपको करना है तो उल्टा कर दो प्रोसेस, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आप समझे होंगे। अब मैं आपको इसका ओवरऑल जो फॉर्मल डेफिनेशन वगैरह उसको दिखा देता हूं। जो और थोड़ा डिटेल में अगर मैं आपको बताऊं तो application layer, अब देखो जो मैंने बताया वो कहीं यहाँ पे लिखा होगा, ठीक है। ये देखो मेन काम जो है वो यहाँ पे यही है, application layer जनरेट करता है डेटा, ट्रांसपोर्ट लेयर सेगमेंट करता है डेटा को, पोर्ट का इंफॉर्मेशन अटैच करता है, प्रिपेयर करता है डिलीवरी के लिए, internet layer जो है इनकैप्सुलेट करता है ईच पैकेट को और उसमें आईपी एड्रेस डाल देता है सेंडर और रिसीवर के लिए, सीधा होगा तो रिसीवर के पास जाएगा, उल्टा होगा तो सेंडर के पास जाएगा। नेटवर्क इंटरफेस लेयर जो है वो फ्रेम्स में कन्वर्ट करता है, फ्रेम्स कुछ नहीं, packets, frames the packet into bits and send them through the physical medium, जैसे ईथरनेट हो गया, वाईफाई हो गया, केबल हो गया, और उल्टा प्रोसेस के लिए उल्टा। ये मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे कि इस तरीके से काम होता है।
अब और थोड़ा डिटेल में अगर देखोगे तो this layer includes protocol, application layer की बात कर रहा हूं तो जैसे कि मैंने आपको बताया था एचटीटीपी हो गया, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल हो गया, ये सब प्रोटोकॉल होते हैं हमारे application layer में। और बेसिकली ये लेयर क्या करता है, includes protocol and interface that application use to communicate over the internet. इसलिए नाम भी यहाँ पे क्या रखा गया है, application layer. एप्लीकेशन से एप्लीकेशन यहाँ पे आ, बात करते हैं। तो ये क्या करता है, रिक्वेस्ट बनाता है, डेटा को जनरेट करता है एक एप्लीकेशन से दूसरे एप्लीकेशन को भेजने के लिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे लिखा है it manages user का इंटरेक्शन। यूजर जो है इसी से डायरेक्टली बात करता है, जो डेटा का इंक्रिप्शन वगैरह भी होता है वो इसी लेयर में हो रहा होता है, ठीक है। तो ये application layer हो गया। उसके बाद फिर ट्रांसपोर्ट लेयर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया दो अपने प्रोटोकॉल होते हैं, एक टीसीपी जहाँ पे डेटा रिलायबली और बहुत ही सेफली पहुंच जाता है, यूडीपी में कुछ भी डेटा पहुंच सकता है लेकिन बहुत तेजी से पहुंचता है, ठीक है। इसीलिए जहां पे सिंपल काम करना होता है वहां पे यूडीपी यूज करते हैं, जहां पे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भेजना होता है वहां पे टीसीपी का ही यूज कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे एंड टू एंड कम्युनिकेशन और एरर की रिकवरी बिटवीन the devices मैंने आपको बताया था, यहाँ पे भी एरर चेकिंग किया जाता है, तो वही एरर चेकिंग रिकवरी के लिए किया जाता है यहाँ पे, ठीक है। अब उसके बाद फिर it provides flow control, error checking और इंश्योर डेटा डिलीवर्ड इज, जो डेटा की डिलीवरी हो रही है वो करेक्ट ऑर्डर में हो रही है कि नहीं हो रही है। उसके बाद इंटरनेट प्रोटोकॉल में मेन काम मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे एड्रेसिंग होती है, राउटिंग होती है, डिलीवरी जो डेटा की होने होती है तो किस राउट को फॉलो करेगा, किस पाथ को फॉलो करेगा कि जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। और उसके बाद फिर डेटा को पैकेट में कन्वर्ट किया जाता है और उसमें आईपी एड्रेस डाला जाता है, उसके बाद ट्रांसफर किया जाता है दूसरे नेटवर्क में। यहाँ पे इंटरनेट प्रोटोकॉल सबसे इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल है। और उसके बाद फिर आईसीएमपी है, internet control message protocol, error messages के लिए एआरपी हो गया, मैपिंग आईपी एड्रेस को मैक एड्रेस में भी कन्वर्ट किया जाता है इस लेयर में, ताकि पता चले किस डिवाइस को हिट करना है over the internet. Over the internet पहले तो आईपी पे जाओगे, उस आईपी पे पहुंच के किस डिवाइस को आपको हिट करना है तो वो मैक एड्रेस से पता चलेगा, जो कि फिजिकल एड्रेस है। नेटवर्क इंटरफेस लेयर में अगेन डीडीएल और फिजिकल लेयर, यहाँ पे कुछ नहीं, फ्रेम्स में कन्वर्ट किया जाता है डेटा को, ठीक है, और फिजिकल मीडियम से उसको पास कर दिया जाता है। यहाँ पे सब कुछ लिखा है, फ्रेमिंग वगैरह सब कुछ यहाँ होती है। पहले इसको डेटा लिंक लेयर बोलते थे ओएसआई मॉडल में, अब इसको दोनों को मिला दिए हैं। तो कुछ यहाँ पे यही सारी इंफॉर्मेशन लिखी है। स्टैंडर्डाइजेशन ये क्या करता है, बेसिकली स्टैंडर्डाइज कर दिया है कम्युनिकेशन दो डिवाइसेस के बीच में। तो जब भी डिवाइस बनते हैं इसी आर्किटेक्चर को फॉलो कर रहे होते हैं। स्केलेबिलिटी काफी फ्लेक्सिबल है और बड़ा आसान होता है अगर दूसरे को पता हो कि इस तरीके से फॉलो अपने को करना है। तो कोई भी अपन जब डिवाइस बनाते हैं ओवर the internet वो हमेशा स्केलेबल होता है, उसको बड़ा भी कर सकते हैं, उसको छोटा भी कर सकते हैं बेस्ड ऑन the हमारा डेटा। रिलायबिलिटी काफी अच्छी है क्योंकि टीसीपी जैसे प्रोटोकॉल यहाँ पे अपन यूज कर रहे होते हैं, जहाँ पे इंश्योर करते हैं कि डेटा जो है सही तरीके से सही ऑर्डर में पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है। तो यही कुछ है हमारा TCP/IP stack, और मेरे हिसाब से आपको ये पूरा आइडिया TCP/IP stack का क्लियर हो गया होगा। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you.